हेलो फ्रेंड, गले का design बनाने के लिए हमने बकरम लिया है। बकरम की लंबाई 12 इंच और इसकी चौड़ाई 8 इंच है। अब हमें बकरम को ऐसे फोल्ड करके यहाँ से साढ़े तीन इंच की चौड़ाई पे टिक लगाना है। अब हमें गले की लंबाई नापना है तो हमने गले की लंबाई पाँच इंच ली है। अगर आप गले की लंबाई बड़ा करना चाहते हैं तो गले की लंबाई सात इंच लें। अब हम इसे ऐसे लाइन अप करेंगे, फिर यहाँ से लाइन अप करेंगे। अब हमें इसके कोने की साइड से एक इंच की लंबाई नापते हुए ऐसे टिक लगाना है और इसे हल्का सा गोल शेप में लाइन अप कर लेना है। तो ऐसे हम लाइन अप कर लेंगे। लाइन अप करने के बाद जिस शेप में हमारा design है, बिल्कुल उसी शेप में ऐसे टिक लगाते हुए एक एक इंच की चौड़ाई नापकर हम लाइन अप कर लेंगे। अब हमें इसकी cutting करनी है। तो जिस शेप में हमने लाइन अप किया है, बिल्कुल उसी शेप में हमें इसकी cutting कर लेनी है। तो ये देखिए, हमने गोल शेप में गले की design की cutting कर ली है। अब हमें इसे इस्त्री की सहायता से कपड़े पे चिपका देना है। अब हमें इस design को तैयार करने के लिए किनारे की साइड से ऐसे कपड़े को फोल्ड करना है और इसके ऊपर सिलाई चला लेना है जिस शेप में हमारा गले का design है। अब हम यहाँ से धागे को कट करके इस गले की design को सूट के कपड़े में लगाएंगे। तो सूट के कपड़े को ओपन करते हुए यहाँ पर हम गले की design को ऐसे लगाएंगे। अब हम इसके बीचों बीच में एक बराबर में सीधी सिलाई चलाकर यहाँ से धागे को कट कर देंगे। अब जिस शेप में हमारा design है, बिल्कुल उसी शेप में हमें इसके ऊपर यहाँ से सिलाई चला लेनी है। इस तरीके से आप इस design को बहुत ही इजी स्टेप में तैयार कर सकते हैं। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे और design के अंदर की साइड का एक्स्ट्रा कपड़े की cutting हमें ऐसे कर लेनी है। सिलाई के बगल में हमें ऐसे कट करना है, सिलाई के ऊपर कट नहीं करना है। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हमें बकरम को परफेक्ट शेप में फोल्ड करने के लिए अब हमें किनारे की साइड में जो हमारा ये कपड़ा है, इसमें ऐसे छोटे-छोटे कट कर लेने हैं। कट करते समय इस बात का ध्यान रखें कि आपको सिलाई को कट नहीं करना है, केवल कपड़े को कट करना है। तो इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हम सूट के कपड़े को ऐसे उल्टा करेंगे और बकरम को ऐसे फोल्ड करके सीधा करेंगे। इसे परफेक्ट शेप में बैठाने के लिए हम इसे इस्त्री कर लेंगे। इस्त्री करने पे हमारा गले का design परफेक्ट शेप में बैठ चला है। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हमें एक लंबा सा चौड़ा सा बकरम लेना है। बकरम की लंबाई और चौड़ाई कितनी है ये नाप लेते हैं। बकरम की लंबाई चौदह इंच है, साढ़े चौदह इंच, और इसकी चौड़ाई चार इंच है। अब हम इसे ऐसे फोल्ड कर लेंगे, फिर इसे एक बार और फोल्ड करेंगे ऐसे, फिर यहाँ से हम ऐसे हाफ फोल्ड करेंगे, फिर एक बार और फोल्ड करेंगे।
अब हमें इसमें स्केल की सहायता से ऐसे लाइन अप करना है। तो ये देखिए बर्फ़ी cutting में ऐसे आपको लाइन अप करना है। दोनों साइड से तिरछी में ऐसे लाइन अप करने के बाद अब हम इसकी cutting करेंगे। तो जिस शेप में हमने लाइन अप किया है बिल्कुल उसी शेप में हम इसकी cutting कर लेंगे। इसकी cutting करने के बाद हमारे design का लुक कुछ इस तरीके से आएगा। आपका सारा design एक दूसरे में ऐसे ज्वाइंट होना चाहिए। अब हम इसे इस्त्री की सहायता से दूसरे कलर के कपड़े पे चिपका लेंगे। अब इस design को तैयार करने के लिए अब हमें design में कोने की साइड में ऐसे छोटे-छोटे कट करने हैं। ये देखिए ऐसे हमें कट कर लेने हैं। दोनों साइड में हम ऐसे कट कर लेंगे। अब हम गोंद लेंगे। गोंद को हमें यहाँ पे कपड़े पे किनारे की साइड में ऐसे लगाना है। जिस शेप में हमारे बकरम का cutting हुआ है उसी शेप में हम कपड़े को ऐसे चिपका देंगे। अगर आप कपड़े को फोल्ड करके इसके ऊपर सिलाई चलाना चाहते हैं तो फ्रेंड आप सिलाई भी चला सकते हैं, लेकिन गोंद से चिपकाने के बाद आपके design में परफेक्ट फिनिशिंग आएगी। सिलाई चलाने पे उतनी फिनिशिंग नहीं आती है, इसलिए हमने गोंद को यहाँ पे लिया है इस design को तैयार करने के लिए, जो कि इस तरीके से आप इस design को बहुत ही इजी स्टेप में तैयार कर सकते हैं। दोनों साइड में बिल्कुल इसी तरीके से कपड़े को फोल्ड करके बकरम के ऊपर चिपका लेना है और इस लाइन को कंप्लीट कर लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड, हमने दोनों साइड की लाइन कंप्लीट कर ली है और गले की design में हमें इस design को यहाँ पर ऐसे लगाना है। बर्फ़ी वाले design को गले की design से थोड़ा सा नीचे हम ऐसे लगाएंगे और बर्फ़ी वाले design के बीचों बीच में एक बराबर में सिलाई चलाते हुए अब हम इसके चारों तरफ में सिलाई चला लेंगे। जिस शेप में हमारा design है बिल्कुल उसी शेप में हमें design के दोनों साइड में सिलाई चला लेनी है। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे। अब हमें design में बटन लगाना है। अगर आपको बटन बनाने नहीं आता है तो डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी गई है। अब हमें दो इंच चौड़ा orebi कटा हुआ कपड़ा लेना है। कपड़े को दोनों साइड से फोल्ड करके इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला देनी है। अगर आपको orebi kapde की cutting करने नहीं आती है तो डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी गई है, आप वहां से देख सकते हैं कि कैसे orebi kapde की cutting की जाती है। तो फ्रेंड, ऐसी हमने एक और दूसरे कलर की डोरी तैयार कर ली है। अब हम गले का design लेंगे। गले के design में सबसे पहले ये वाला कलर का हम डोरी लगाएंगे यहाँ पर। जिस शेप में हमारा गले का design है बिल्कुल उसी शेप में इस चौड़ी पट्टी वाली डोरी को लगाते हुए हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे।
इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हमें चौड़ी पट्टी के दूसरे साइड में सिलाई चला लेनी है, जिससे हमारे design में परफेक्ट फिनिशिंग आएगा। तो ये देखिए, ऐसे आपको सिलाई चलानी है चौड़ी पट्टी के दूसरे साइड में भी। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। अब हमारा जो दूसरे कलर का चौड़ी पट्टी है उसे हम इसके बगल में लगाएंगे। यहाँ पर ऐसे हमें लगाना है। अब हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। जिस शेप में हमारा पहले वाला चौड़ी पट्टी का design है, बिल्कुल उसी शेप में हमें इसे लगाते हुए इसके ऊपर सिलाई चला लेना है। इस चौड़ी पट्टी के दूसरे साइड में भी हम ऐसे सिलाई चला लेंगे। तो ये देखिए, हमने दोनों साइड में चौड़ी पट्टी के ऊपर सिलाई चला ली है। अब यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े की cutting कर लेंगे। अब हमें इसमें बटम लगाना है, तो बटम को हमें यहाँ पर ऐसे लगाना है। अगर आपको बटम बनाने नहीं आता है तो डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी गई है। तो ये देखिए, हमारा design बहुत ही सुंदर लग रहा है। आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा।